हेलो फ्रेंड्स तो आज हम डिसकस करेंगे एसिस्टेंट सुपिडेंडेंट जिलिर का ओरिजिनल एंड फुली कोशन पेपर जो कि आपका आज ही के दिन ये एक्जाम हेल्ड हुआ जिसका पोस्ट कोड था 915 दोस्टों हम first कोशन से start करते हैं तो पहला कोशन आपकी स्क्रीन पर नेमने में से कुण सक्सेत्र वर्स भर वर्सा पराप्त करते हैं तो इसके राइटां सुरहेगा option number D, None of these अगला कोशन मैप की स्क्रिन पर दोस्तों यहाँ पर सिर्फ आपको कोशन एंड उसके अंसर बता जाएगा क्योंकि वीडियो काफी लंबी हो जाएगी और दोस्तों जितने पी कोशन मैप को बताऊँगा आप इन सब फिकोशन को एक वार जब इसकी दो या तीन दिनों में official and provisional answer किया जाएगी तो उसके साथ जरूर मैच करीगा क्योंकि दोस्तों जो original answer की होती है उसी के वेश पर आपको marks दी जाते है तो जब इसके official answer कियागी आपको हम इसी channel पर inform सबसे पहले कर देंगे तो आप वहाँ से download कर सकते है चली दोस्तों दूसरा कोशन है आपकी screen पर महसागरी धाराएं किसके कारण नहीं होती है तो इसका right answer हो जाएगा option number C समुद्री जल के गनतव में अंतर option C इसका right answer जोब हो जाएगा next question है चिपको अंदोलन किसके विरुद सुरू किये गए था तो जो चिपको अंदोलन था वे पेड़ों की कटाई के विरुद सुरू किये तो option A right answer हो जाएगा अगला question दोस्तों आपकी screen पर कि Trans Australian Railway चलती है तो कहाँ पर चलती है ये चलती है Sydney और Perth के बीच में option A right answer हो जाएगा अगला question दोस्तों निमन में से कौन सा जापान का सबसे बड़ा द्वीब है तोस्तों हंसू option C हमारे आपे right answer हो जाएगा ब्राजील में गास के मैदान माने जाते हैं तो ब्राजील में जो गास के मैदान मान जाते हैं वे मान जाते हैं कंपाज तो option हमारा B यहाँ पे right answer job हो जाएगा अगला question है निमन में से कौन सी नदी पाकिस्तान में नहीं बेहती है इस question का जो right answer हो खाब होगा none of this क्योंकि दोस्तों जेलम, चिनाव, एंड राभी ती नवकती नदी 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 जो पाकिस्तान में बेहती है अगला question दोपगल किसका उच्टम बिंदू है तो यह हो जाएगा इसका साथपूर परवतमाला का option B right answer उसका बद अगला question है पक्सेमी विक्सोब उत्पन होती है कहां पे होते हैं दोस्तों यह होते हैं भूमद्दे सागरब option A right answer यहाँ पे हो जाएगा next question है निमन मेंसे किसे सहद्री परवतमाला के नाम से भी जाना जाता है तो किससे जान जाता है दोस्तों यह जान जाता है Western God को यानि पश्टमी गाट को option A right answer हो जाएगा अगला question है truck farming किससे संबन दी दे truck farming किससे संबन दीता है यह होजाएगी तो ती कोरियन तो यह हो जाएगा तेमिल नारू, option C, राइटांशडरिया पर हो जाएगा, अगर लग उसने, बारत में सरावधिक सहरी समूदाय कौन सा है, तो सहरी समूदाय दोस्तों, यह है पार्सी, option C, राइटांशडरिया पर हो जाएगा, नेक्स्ट कोस्ट ने सामुदाइक विकास का कारेकरम प्रारम हुआ तो कब हो था? यह हो था 2 अक्तूबर 1952 उप्स नमबर A राइटांसर यहां पर बन जाएगा उसका दोस्तो नेक्स्ट कोस्ट ने भीमसेन जोसी ने स्वैम को स्रेष्ट बनाया है भीमसेन जोसी ने स्वैम को स्रेष्ट बनाया है दोस्तो किस में तो यह बनाया है कंठ संगीत में उप्स नमबर B राइटांसर हो जाएगा वोकल म्यूजिक में दोस्तो आगे बनने से पहले आपको एक बात बता दूँ कि अगर आप जियोए या फिर कलर के एक्जाम के तैयारी करें जो कि आपके एक्जाम आगे डिसमबर मौन्त में होने है तो आप चैनल को सबस्क्राइब और बेल आइकन को ओन आवस से कर दीजिगा क्योंकि दोस्तो हमारी कलसे स्टार्ट हो रही है दोनों पोस्ट कोड़नों को लिए तो चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कूल न भूले चली दोस्तो नेक्स्ट कोसन है रमन मैक्सिस आवाल्ड का नाम किस देश के पूरवर राश्टर पती के नाम पर रखा तो यह रखा था फिलिपिन्स के कोमन वेल्थ गेम्स कितने साल बाद आयो जीत हो जाए दोस्तों यह रहते हैं चार साल बाद बी राइट अन्सर आंपह हो जाएगा नेक्स्ट कोसन है किस बारती करिकेटर को टाइगर उपादी दी गई थी तो यह दीगे थी मंसूर अलिखान पटोडी को उप्स नंबर A हमारे यहां पे राइट आंसर हो जाएगा अगला उसने दा टर्म चक्र इस यूजडीन चक्र सब्स जोब प्रिक्त होता है कहां पे दोस्तों यह होता है पोलो में अगला उसने पंजाबी रंगमंच की प्रमाता मही के रूप में कौन अधरणी है दूस्तों उसने नंबर हमारे यहां पे A यह राइट आंसर हो जाएगा यहां से दोस्तों अब हचपी जी के कौश्शन स्टार्ट हो रहे है तो HBG के काफी इस थी कुलूत देश की कहानी किसकी प्रसीद करेती है तो कुलूत देश की कहानी दोस्तों लाल चंदर प्रार्थी की यानि दोस्तों LC प्रार्थी, option A, right answer हो जाएगा next question है जगत सुख में गोरी संकर मंदरी के निर्मान किस स्थाबदी में हुआ था तो यह हुआ था दोस्तों, आठ भी स्थाबदी में तो option B, right answer हो जाएगा next question है महुनाग मेला हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर मनाय जाता है, कई एक्जामों में आपको district पोच जाता है, लेकिन दोस्तों सान और साबू हिमाचल प्रदेश के किस गाठी के दो लोकप्री नृत्ते है तो यह हो जाएगा लाहूल गाठी के उसके बादोस्तों, next question नेमन में से प्राची इंतम ग्यात पहाड़ी चितरकला सैली कौन सी है तो कौन सी दोस्तों तो वे है बसोली, option C, correct answer next question हिमाचल प्रदेश में सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना कौन सी है तो हिमाचल प्रदेश की जो सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना है दोस्तों वे है सहानर option C, right answer हो जाएगा अगला गोसने कालका सिमला रेलबे ट्रैक पर सबसे बड़ी सुरूंग है कौन सी दोस्तों तो वे है बड़ोग बड़ोग सुरूंग जो बड़ी है अगला कोसने हिमाचल प्रदेश का किस जिल में आलो को तपादन का किस तर अधिकतम है तो आलो को तपादन को जागा दोस्तों सिमला में नेक्स्ट कोसने हिमाचल प्रदेश मध्य हिमालियन वाटरसेड विकास परयोजना किस बर्स में प्रारंब हुई थी तो यह हुई थी 2005 में ओप्शन D राइट अंसर अगला कोसने प्रारंब में किन चार जिलों से हिमाचल प्रदेश बना तो यह बना था चंबा मंडी सिरमोर और महसूल ओप्शन नमबर सी हमारे यहां पे राइट अंसर जब हो जाएगा उसका दोस्तों अगला कोसने 1971 में जब हिमाचल प्रदेश को पुन्रा जगादर ज़ा दी गए था तो यह बारत के कौन सा राज्य बना क्या आप पता दोस्तों यह वाला कोसन हमने कितनी वाद डिस्कूस करके रहा हुए तो यह बना था 18 पर राज्य ओप्शन ए राइट अंसर नेक्स्ट कोसन है हिमाचल प्रदेश की किस रियास्त में प्रजा मंडर ने 1939 में बेगोरी के उनमुलन की मांग की तो यह दोस्तों यह कौन सा प्रजा मंडर था यह था दामी प्रजा मंडर ओप्शन नम्बर हमारा A है यहाँ पर राइट अंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोसन है नुरपुर रियास्त की स्थापना की थी जेट पैलने अगला कोसन है यहाँ पर गौर का कमांडर अमरसंग ठापने कांगला के लिए पर किस बर से आक्रमन की तो यह की था 1805 में उप्शन ए राइट अंसर नेक्स्ट कोसन है हिमाचल प्रदेश में कारेरत नगर निगमों की कुलसंग क्या है तो दोस्तों मुंसिपल कोर्परेशन बहुत ही वारा आपके घ्रिजाम में को देखने को मिल रहा है बार बार रेपीट को सिन यह वाला हो रहा है तो इसका राइट आंसर रहा है पांच बी राइट आंसर अगला कोशन है है तो आप वह वाला टोपिक जरूर देख ले वह वाले वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो जूरूर देख ले दोस्तों उसमें पहले थियूरी वेश्ट कर वाया है एंड उसके बाद आपको इस थियूरी वेश्ट प्रेक्टिस सेट भी कर वहाए जिसमें से आपका जिल्लों से कोई भी कोशन उससे बाहर नहीं रहने वाल अगर आपने वह वाली वाली तो जिल्लों से अगर आपको कोई भी कोशन आ जाए तो आप 101 फ्रेंट एक्जाम में कोशन करके आओगे अगर आपने नहीं देखे वीडियो तो वह वाली जल्दी से देख लीजीगा नेक्स्ट कोस्ट कोस्ट ने से अब आपके करेंट आफिर्क के शूरू और है किस बारती सहर को हाली में बारत का प्रासम प्रासम वार्ट में सहर को जोशित की गए तो इस एक गया था इन अगला उसने हाल ही में जारी वहस बिक्यूवा विकास सुषकांक में बारत का कौन सास्तान है तो बारत का था एक सो बाहिंबस तान अगला उसने बारत ने हाली में नोसेना अभ्यास आल मोहद आली हिंदी 2021 में किस देश के साथ भाग लिया तो दोस्तो यह लेता साओध यार्बक साथ तो ऑप्सन बी राइट आंसर अगला उसने हाली में समुद्री सुरक्सा बढ़ाने पर UNGC की उचिस तरी खुली बहस के देख ता किस ने की ती दोस्तों तो यह की थी नरेंद्र मोधी ने ओप्सन बी राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट गुछने लहासा गोंगर हवाई यड़ा जो हाली में समाचारों में था किस देश में स्थीत तो यह है दोस्तों चीन में तो ऑप्सन बी हमारा राइट हो जागा है no next question है हाल ही में की ससंगत ने अपने प्रतम महिला अधिकारियें को लड़ाक का वोमिका में सामिल किया है दोस्तों यह की है ITBP ने इसकी फुल पर मते इंडिन टीबिट बोर्डर पोलिस तो option B right answer नेक्स्ट कोशन दोस्तों Olympic से आपको कोशन देखने को यहां पे मिला है Tokyo Olympics 2020 में कौन सा देश-पदर कितालिका में शीर्ट पर रहा है यह रहा है USA ये दोस्तों अमेरिका जो और शीर्ट पर रहा है नेक्स्ट गोगरक सित्र जो हाली में समचारों में था किस राज याग के नसास्ट प्रदेश में स्थीत है तो यह है दोस्तों लद्दाख में उप्शन B राइट अंसर उसके बाद नेक्स्ट गोशन है वर्ल्ड डे अगेंस्ट ट्रैफिकिंग 2021 की थीम किया थी तो यह से दोस्तों विक्टिम्स वाइस लीड दवे उप्शन नबर D राइट अंसर यहाँ पर हो जाएगा अगला गोशन है दा मोस्ट इनक्रेडिबल ओलम्पिक स्टियोरीज का लेकर कोन है तो इसका लेकर का दोस्तों लिवसाने वेरानी के उप्शन डी राइट अंसर प्रारंप की है मुख्य मंतरी बात से लेकर के दोस्तों उत्तरा खाने ओप्शन नबर D राइट अंसर यहाँ पर हो जाएगा नेक्स्ट कुछन है पदमा सचदेव जिनका हाली मजिदन हुआ है किस बासा की लेक के कवित्री थी तो यह थी डोकरी बासा की ओप्शन नबर A राइट अंसर हो जाएगा अगला कुछन है अंतराश्टरी से ने खेलो 2021 के में जिवानी किस देश ने की यह किसी दोस्तों हरसियन है उप्शन नबर A राइट अंसर हो जाएगा अब दोस्तों यहां से आपके क्रांट फेर विसमाप तो गए अब यहां से आपके रिजिनि और A राइट अंसर अगला कुछन है पचीस उसी परकार 125 से समब्धित है जैसे 36 समब्धित है किसे दोस्तों इसका राइट अंसर वाइगा दोस्तों से जो यहां पर हमारा right answer आया वे option D right answer हो जाएगा यहां पर IW next question है दाइय से 11 अक्सर के y छेटा अक्सर कॉन सा होगा दोस्तो option D right answer यहां पर हो जाएगा option D का correct answer हो जाएगा वैसे दोस्तो आप जब इसके official answer कियाएगी तो उसके साथ जुरूर मैच करें अपने नमबर को चलिए अगला question देखते हैं तो अगला question दोस्तो आपकी screen पर 59 तो इस question correct answer किया होगा दोस्तो तो इस question correct answer होगा option number A यहां पर correct answer हो जाएगा उसी परकार दोस्तो नेक्स्ट question है 60 question जिस परकार दोस्तो बैक जोग 5,914 और काइट को 4,806 गरूप में लेखा जाता है तो उसी कोट में beat को क्या लेखा जाएगा तो इसका right answer हो जाएगा 5,697 option number A right answer हो जाएगा उसके बाद दोस्तो 61 है नेक्स्ट question 61 इस question में है कि जमा का अर्थ, गुना गुना का अर्थ, माइन से बाह का अर्थ, प्लस और मानिस का अर्थ भाग है तो दोस्तो यह आपके सामने equation है इसको solve करना है ठीक है तो जब आप इन माइनिस किस्तान पर प्लस और पाकिस्तान पर उपर वाली वैली को रखेंगे उसके बाद बोर्ड मास्ट का फार्मूर लगाएंगे तो उसके बाद आपके पास जो अंसर आएगा वे 18 आएगा तो उप्सन हमारा बी यहां पर राइट अंसर हो जाएगा कुछ दूर चलने के बाद बाएं मुड़तीै और दोबार कुछ दूर चलने के बाद बढु़तिया किसदीस करें सिमॉक है तो दोस्तो इसको उप्स disci यहां पर रराइट अंसर होगा होगा तो यहां पर राइट वाह पर उप सालिक हो जाएगा तो तो यहां से अब आपके English के question start हो रहे है, ठीके, तो यहां पे fill in the blanks है, तो यहां पे no matter what dash come our way, तो यहां पे क्या होगा, तो यहां पे इसका right answer होगा, provocations, option A, right answer. Next question है, the police dash to move, तो इसका answer होगा, वोगा option number B, वोगा option number B, वोगा option number B, इसका right answer हो जाएगा, यानि, dispersed. Next question है, दोस्तो 67, तो इसका यहां पे right answer होगा, वोगा option number C, अगला question है, time once lost cannot be, dash, तो यहां पे दोस्तो इसका right answer हो जाएगा, option number B, अगला question है, the term given to you are not acceptable, dash me, to acceptable to me, option D, right answer. Next question है, दोस्तो, यहां पे west express is the meaning है, दोस्तो यहां पे आपको same name है, बताने है, a stop to service, तो यहां पे इसका right answer होगा, option number A, right answer हो जाएगा, bribery, अगला question है, to be a good Samaritan, तो यहां पे जिसका, दोस्तो, correct answer होगा, option number D, right answer होगा, a genuinely charitable person, अगला question है, pal male, तो इसका जो right answer होगा, दोस्तो वे क्या होगा, तो इसका right answer होगा, बे होगा, option number यहां पे, a right answer होजाएगा, यानि, inharried disorder, option number A, correct answer, next question है, to make the grade, इसका answer होजाएगा, to make out successful, option C, correct answer, अगला question है, to coast parallel before a swine, तो दोस्तो, इस question का right answer होगा, बे, option number D, इसका right answer होजाएगा, अगला question है, यहां पे आपको opposite meaning होज करन यहां पे, तो, first है, a right, अगलाST ने सक conservative होगा, बे होगा, हमिद, option number C, right answer, next question है, कंड्शिट्रेट, इसका जो अन्टोन में होगा, दोस्तो, यсяनी, opposite meaning होगा, indifferent, option D, right answer, next question होजएगा, बे होगा, option number D, unknown, अशका बाद ने सका right answer होगा, बे होगा, बे होगा, बे, डे, अपन double तिल दोस्तों उसके बद यहां से अब हम हिंदी कोशन कर लेते हैं सबसे पहला कोशन है सूद सब्द आपको यहां पर चूज करना है साहित दे क्या से पढ़ते हैं साहित तक पढ़ते दोस्तों उप्शन नमबर A राइट अंसर 9 कसन दियोते है ने प्लस अन करन करते हैं कान देश सब्द हो जाएगा दोस्तों यहां पर क्यों जाएगा देश सब्द हो जाएगा यहां पर मोडर उप्शन नमबर D राइट अंसर उंट का इस्तिले हो जाएगा उंट नी मातरबास में समास है ततपूर्स मदूकी बावाज संगया मदूर्था केस का विसेशन है केस और दोस्तों मार्क में प्रत्य है तो कौन सा प्रत्य हो जाएगा मार्क में तो मार्क में जो प्रत्य है वे हो जाएगा रक और हांस का प्रवाची सब्द दोस्तों क्या है तो हंस का जो प्रवाची सब्द हो जाएगा बेह जाएगा उप्सिंबर C इसका कोक राइट अंसर हो सकते है दोस्तों इसका अभी तक मिला नहीं है लेकिन जब इसको ऑफिशिल अंसर कियागी तो मैच जरूर कर लीजीगा चलिए उसके बाद अगल गोसन तर चलते हैं तो अ नेक्षट कोशने चेन में बोद धर्म के प्रवाँब कसरे प्राश्य प्रेलंभिक रूप से किसे दी जाते हैं तो इसके कष्याप मुझे को उप्शन B राइट अंसर Next question More Kyle के दुरान सरभादे के प्रुकत सिक्कादा दोस्तो वेता कर सपना Option D राइटनसर Next question Asok के परकास सिन में राजु के देखवाल करते थे तो ये करते है दोस्तो न्याय परसासल के Option D राइटनसर Next question दुरानी वनस के संस्तापना किस ने की थी तो यह की थी अहमदसा अब्दाली ने नेक्स्ट कोशना सूफिवाद की सुहरावदी पदती भारत के किसक सेतर में प्रशिद थी यह थी पंजाब और सिंद में किसा ने नेक्स्ट कोशने है कोन समोगल सासक पढ़ने की कलासे अनि बागएता दूस्तो कौन तो वे था अकवार अकवाजेथ दस असिक्स नेpson अगला गोसने मराथा परमुक संबा जी को किस के साथ निकाल का दुरान फान सीद दी गई थी यह दीके थी औरंग जेब की, option C, right answer अगला गोसने, गंधार सैली की मूर्तियों पर किस का परभाप पर तभी मिन्त होता है यह होता है, ग्रीक्स, option A, right answer नग्श्ट है, दिली में लाममस्षी दिका निर्मान किस नह करँए, तो यह करँए था सहल जाने अलाव धिन खिल जी के दरवार में प्रिद का बिता, तो यह था अमीर कुषरो अगला गोशन दोस्तों, भारत की यात्रा करने वाला प्रत्म विद्वान निमन में से कौन था, तो वे था हैंसांग, उप्शन A, राइट अंसर नेक्स्ट गोशन है, पूसे भूती वांस का सासन यहां पर था, तो वे था थाने सबर्म, उप्शन C, राइट अंसर अगला गोशन था, भारत में प्रिकासित प्रत्म सामचार पत्र था, दोस्तो वे था, बंगाल गैजट, उप्शन B, गोरेक्ट अंसर अगला गोशन है, सर चार्ल से भूड, थारा से चोवन का दिस्पैच प्रत्म ग्रूप से संबन दिता, तो किस संबन दिता दोस्तों, तो इस कोशन का राइट अंसर हो जाएगा, स्राक्स निक्सलारियन के एजुकेशन रिफोर्म से भारत का प्रत्म गुवर्नल जेनरल, लोड वीडियम बैंटिक, उप्शन D, राइट अंसर मातमा गांदी के विचार अत्यदिक प्रवावित थे, दोस्तों वे थे उपनिस्टों से, उप्शन B, राइट अंसर अगला कुसने क्रीप समिस्न किसके सासन के दुरान भारता है था, यह था, लोड लेने ले था को कोई, उप्शन नमबर A, राइट अंसर अगला कुसने, बारती समिदान के विचार सरपतम इसके दौरार दिये गया तो यह दिये गया था, दोस्तों MN, रोई के दौरा तो उप्शन B, राइट अंसर हो जाएगा बारती संग की योजना किस देश के संविधान से लिए गई है यह लिए गई है कनाडा से option B right answer अगला कुछन है अलप संख्यकों के हित्तों का सेलक्षिन बारती संविधान के किस अनुचेद में विचारी दे तो यह है दोस्तों अनुचेद 29 option C correct answer नेक्स्ट कोछन है विधान पर्षद में से दस्यों की कुल संख्या विधान सवा के कितने से अधिक नहीं होना चाहिए दोस्तों वान थाल्ड option number A right answer नेक्स्ट कोछन है सपीकर द्वारा से विकार करने से पूरुब सरकार में अभी सिभास का प्रस्ताव लोक सवाब में कितने से दस्यों द्वार समर्थित होना चाहिए तो यह होना चाहिए दोस्तों कितने है तो 55 option number A right answer अगला कोछन हो जाएगा लोक साप का कारेकाल दोस्तों लोक साप का कारेकाल है एक बार में एक वास तक बढ़ह जा सकते option C right answer next question है केंदरी मंतरी परसिद में सामिल होते है तो यह होते है कैबिनेट मंतरी राज्य मंतरी और उप मंतरी option C right answer next question है राश्ट पती के पांच वस्त के कारेकाल की गाना की जाती है दोस्तों यह की जाती है जिस दिन वे पादगरहन करता है उसी दिन से option number C right answer हो जाएगा अगला गोसन है section की उजना के लिए राज्य सरकार का उतर दाए तब इनके साथ साजा किये जाता है तो दोस्तों यह की जाता है मानव संसादन विकास मंतरा देश option B right answer अगला गोसन है संवेदान एक संसोदन के लिए विद्यक पस्तूत करने के लिए कौन अधिकरीत है तो यह हो जागा दोस्तों संसद का कोई भी सदन option D right answer next question है निर्वाचन आयोग किस के लिए चुनाव आयोजित करता है तो दोस्तों निर्वाचन आयोग संसोद के लिए भी राज्य बजान सबाओं और राष्टापाती उपराष्टापाती सभी के लिए option C right answer यहां पर हो जागा next question है किस राज्य में कोभी पंचाइती राज संस्ता नहीं है तो वे है नागालेंड में option D correct answer next question है कौन सा एक संबेधानिक के निकाए है दोस्तों भी हो जाएगा नित्यायोग option C right answer भारत में पच्चिवरा जेबना तो वे मता गोवा सुक्त राष्टर सा धार्न सा बाके कितन देश दस यह थे तो वे थे हम 193 अगला question दोस्तों आपकी स्क्रीन पर भारती सान ने अकाडमी कांस दीता है इंडिन मिलिटरी अकाडमी देहरा दून में option A right answer सारजनिक स्थानों में दुमरपान का राष्टर बेंपनी से है दोस्तों यह कब से तो यह है 2 अक्तुबर 2008 से option B right answer next question है ने में से कौन सा भारती संभिदान का तत्व नहीं है तो कौन सा नहीं है दोस्तों यह हो जागा इसका option number D right answer हो जागा साममेवादी राज्य next question है भारती संभिदान की आठी प्यान सूची संबन देता है तो यह से त्री बासाओं की सूची से option number A right answer next question है कि डैस मिलाकर पाने की स्थाई कर ठोड़ता का दूर किया जा सकता है दोस्तों किसे मलाकर तो यह है किया सकता है बासिंग सोडा मिलाकर option D right answer next question है कौन से दातू सामरिक दातू कहलाती है titanium जो वो सामरिक दातू कहलाती है नेमन में से कौन से gunmetal के संगाटक है तो copper and team है ने दोस्तों तामबा और team जो वो gunmetal के संगाटक है next question है किस के निर्मान के लिए लकड़ी, मुखे, कच्छा पदा रहता है तो दोस्तों यह है कागज के निर्मान के लिए barometer के पाथे आंक का गिरना किसका सूच चुक है दोस्तों barometer के पाथे आंक का गिरना वर्सा का सूच चुक और barometer के ओपर उठना तो यह है तुफान का सूच चुक है तो यहां पर राइट अंसर option B correct answer हो जाएगा अगल उसने सुरक सा fuse में होना चाहिए सुरक सा fuse में होना चाहिए दोस्तों उच्छ प्रत्रोद और उच्छ गलनाग high residence and high melting point option A correct answer next question है transistor की सरवद देख पाए जाने की सबाब नहाए किसमें दोस्तों तो वह है option number 10 का B राइट अंसर होएगा hearing aid में option B correct answer next question है किस हार्मोन में iodine होता है दोस्तों यह होता है थायरोक्सिन option D right answer dash के दोआरा आप सकता के लिए केवली glucose का प्रयोग किये जाता है तो दोस्तों किसके दोआरा तो यह किये जाता है दोस्तों glucose को प्रयोग brain के option number C right answer यानिकि मुश्ट इसकी अगला गोस्तन है अगला गोस्तन है दोस्तों पोद्धा जो फाइबर और खाद देफाल दोनों उत्पन करता है तो उसे क्या कहता है उसे कहता है सूर्ज मुखी option number B right answer हो जाएगा अगला गोस्तन है कौन सा एक चर्म रोग यह है दोस्तों पहला गर option B correct answer अगला गोस्तन है स्राब पीने से श्रीर का कौन सा अंग परवावित होता है तो स्राब पीने से श्रीर का जो लीवर है दोस्तों वे परवावित होता है option number B right answer हो जाएगा next question है कौन सा संक्राम करोगा तो यह है डिव थीरी है option A right answer उसके बाद है पानी के बुर्बुरे के चमकने का कारण है तो यह है पूरन आंतरिक परवर्चन option number C right answer अगला गोस्तन है खाना पकाने का दुरान किस कपड़े से बने बस तर पहनना सुरक सीता तो यह है option A right answer उसके बाद दोस्तों B right answer हो जाएगा अगला गोस्तन है अंगोरा उन किस की ने सल से प्राप्त होता है तो जो अंगोरा उन वे खरकोस की ने सल से प्राप्त होता है option B right answer next question ओजोन छिदर किस के लिए उतरदाई पर दुसके तो ओजोन छिदर है दोस्तों chlorofluorocarbons option D right answer next question है भारत ने पंचवर से योजनाई अपनाई तो बहुत पूरब यूएस आस है option B right answer next question है एक पुंजी वादी अर्थ विवस्ता में कौन सा निर्ने लेने के मादेम के रूप में कारे करता है तो यह है consumer यानि उपवोक ता option B right answer next question है कौन सा अपर टेक्स कर रहे है which is an indirect text तो बहे हो जागा दोस्तो एक साच ड्यूटी अब आकारी सुलक option number B right answer अगल दोसने mutual fund और stock market के लिए मूल नियमक प्रादिकार के इसके पास होता है तो यह होता है option C right answer next question है दोस्तो उच्च मुद्रा सफिती और नियमन आर्थिक बिकास का काल जाना जाता है तो यह जाना जाता है stagflation यानि निसपंद सफिती option C right answer अगल अगल उसने कि इस अब दी के दुरान भारत में तीन बरसों के लिए कोई पंच वर्स जोज़ना नहीं थी तो 1966 से लेके 69 तक जो होती वो कोई पंच वर्स जोज़ना नहीं थी option C right answer अगल उसने काले धन के और मूलन के लिए उपाए सुझाने के लिए दिन में से किसकी स्थापना की गे थी तो यह की थी चले यह समीथी option D right answer next question गरीबी हटाओ नारेका निर्मान होते दोस्तों 1971 में option A right answer next question company के वस्थ दिख स्वामी होते है तो यह होते है समतान स्थार के नहीं equity and shareholder option C right answer अगला उसने निवनतम आवे सकता कारेक्राम में अधिकतम आम्टन किस के लिए की जाता है एक लिए था रूलर वाटर सप्लाई के लिए option number B right answer हो जाएगा अगला उसने बारत केंद्री वैंक कौन से दोस्तों RBI next question कौन सा स्वेत करांती से सेंबंद दवारगिस कूरियन अगला उसने वी सिंग वूमन की संकल अपना किस ने दी ती अगला उसने बारत में कोफी का सरब देखोत पादोने किस राजिये में है तो वे है कांपे दोस्तों वे है करनार्टक में next question निगन में से कौन सा सादारन वीमा के अंतरकत नहीं होता है तो समूदरी वीमा इसका राइट अंसर हो जाएगा next question ने प्रितवी के भीतर गहराई बढ़ने के साथ तापमान में व्रिदी की ओस्तादर है क्या है दोस्तों तो वे है परतेक बातिस मीटर के लिए एक लेगरी सेल्सिस option नेमर बी राइट अंसर next question प्रितवी के स्थेह पर निर्मित ब्रंस किसका प्रिनाम है तो यह है दोस्तों ओल ओफ दीज का option डी राइट अंसर उसके बाद अगला उसने आपकी स्क्रीन पर कि भारत का दक सीनी भाग बुकाम के प्रति कम प्रवन माना जाता है क्योंकि दोस्तों यह एक कठोर स्थाई ब्लोग है option नेमर बी राइट अंसर next question उसने संपीडन बलों द्वारा क्रिस्टल चटानों के वलन के कारण निर्मित परवत को क्या नाम दिये गया है तो यह दिए गया है फोल्ड पहार option नंबर हमारा बी राइट अंसर जाएगा यनि फोल्ड मॉंटेन वलित परवत अगला उसने प्रित भी कितनी उर्जा को पार्थी विकरन के रूप में अंत्रिक्स में वापिस विक्षित करती है तो यह करती है 51 उनिट उप्स नंबर डी राइट अंसर नेक्स्ट कोशन दोस्तो एंड लास्ट कोशन है सितोसन चक्रवात मुखिता किसके कारण उत्पन होते हैं तो यह होते हैं A एंड बी दोनों से ओप्स नंबर सीस का राइट अंसर हो जाएगा तो दोस्तों यह पूछा गया था आपसे आज ही पेपर हुआ था जेल सुप्रिडेंटल का पोस्ट कोटनों से पंदरा था जिसका तो यह था उसका ओरिजनल एंड फुली सोलवेंड पेपर उमीद है कि आपको दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी अगर आप भी कलर कैंड जे ओए के तैयारी करे हैं जोकि आपके जागे होने वाले हैं तो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बैल आइकन को दोड़ीज़गा और दोस्तों आपके लिए इस चैनल पर प्लीस के लिए भी क्लास प्रवाइड को आजएगी और कलर जबार तबंदे मादरम